नमस्कार दोस्तों, Trendy MDUians YouTube channel पर आपका स्वागत है। तो कल हम सभी साथियों का प्रोटेस्ट था, तो उसके बारे में मैं उस प्रोटेस्ट को समराइज़ करूंगा। और इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं यूआईटी के उन सभी साथियों का धन्यवाद करना चाहता हूं जो इस प्रोटेस्ट में बढ़ चढ़कर आगे आए, और उसके अलावा जितने भी कॉलेज और जितने भी दूर से बच्चे आए थे कॉलेजों के अलग अलग डिपार्टमेंट के, उन सब का तहे दिल से धन्यवाद। तो आइए, जो चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दे और नोटिफिकेशन आइकन प्रेस कर दे। आइए शुरू करते हैं वीडियो। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ ऑनलाइन एग्ज़ाम के प्रोटेस्ट में क्या कुछ हुआ था, जो मेन डिटेल आपको जाननी ज़रूरी है। तो कल वीसी साहब और कुलपति साहब कुलपति साहब और रजिस्ट्रार साहब की अनुपस्थिति में, उनकी अनुपस्थिति कैसी थी वो बता दूं कि वीसी साहब आए नहीं थे ऑफिस में, और रजिस्ट्रार साहब गुलशन सर वो कहीं गए हुए थे, ऑन टूर थे, क्या था जो भी बात थी। और controller of examination BS Sindhu sir, उनकी शादी थी परिवार में, इस वजह से वो कल आए नहीं थे ऑफिस में, कंट्रोलर ऑफिस में। ओके, तो इस बीच हम मिले हैं dean academic affairs A K Rajan sir से मिले, और ए के राजन सर से मिले तो उन्होंने तीन दिन का समय मांगा ऑनलाइन एग्ज़ाम के बारे में। MDU इस पर कमेटी बनी हुई है जो जीआरसी, उसी के ज़रिए फैसले लेने की उम्मीद है, और जीआरसी कमेटी बैठेगी और फैसला होगा। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि कल की क्या मांगे रखी गई और क्या चीज़ थी। तो दोस्तों, मुझे कहते हुए खुशी होगी कि जो फाइल के बेस पे निर्णय होगा वो फाइल मेरे द्वारा ही बनाई गई थी। तो उसमें क्या चीज़ें अटैच थी उसके बारे में बात करते हैं। तो पहला था उसमें हमारे से आसपास की यूनिवर्सिटीज़ के बारे में था। डीयू के यूनिवर्सिटी के मार्च के और अप्रैल के जो फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम है वो भी ऑनलाइन हो रहे हैं, तो उनकी डेट शीट थी एक, ठीक है। दूसरा पंजाब यूनिवर्सिटी जो भी हमारे हरियाणा के पास पड़ती है, उसके भी ऑनलाइन एग्ज़ाम की गाइडलाइंस थी पाँच पेज की वो। ये तो बात हुई हरियाणा के बाहर की यूनिवर्सिटी की, कोई दिक्कत नहीं। अब मैं आपको शुरू से लेके चलता हूँ। सबसे पहले था पाँच नवंबर को यूजीसी की गाइडलाइंस आई थी यूनिवर्सिटीज़ खोलने को लेकर, वो है उसमें you university खोलने को लेकर। दूसरी उसमें है सोलह नवंबर से हरियाणा सरकार के द्वारा यूनिवर्सिटी कॉलेजेस को खोलने का जो नोटिस आया था वो है। और आप सभी को पता है हमारी ऑनलाइन क्लास लगी है, हमारी यूनिवर्सिटी ऑफलाइन नहीं खोली गई है अब तक। तो ये तो ये मेन बात आती है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम ऑनलाइन स्टडी, ऑनलाइन एग्ज़ाम। और तीसरा आता है पाँच फरवरी को यूजीसी ने दोबारा से यही वाला नोटिस रिमाइंड कराया था यूनिवर्सिटियों को यूनिवर्सिटी खोलने के लिए, लेकिन आप सभी को पता है हमारी यूनिवर्सिटी नहीं खुली है, हमारी ऑनलाइन एग्ज़ाम हो रहे हैं और ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं ऑनलाइन स्टडी हो रही है और हम ऑनलाइन एग्ज़ाम की डिमांड कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें आती हैं कि हमारी यूनिवर्सिटी खोलने के सरकारों की तरफ से, यूजीसी अथॉरिटीज़ की तरफ से नोटिस आए थे और यूनिवर्सिटी खोली नहीं गई है, ऑफलाइन क्लासेस लग नहीं रही हैं और ऑनलाइन स्टडी हो रही है, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम की डिमांड है। आइए बात करते हैं आगे ऑनलाइन एग्ज़ाम में जो हरियाणा की यूनिवर्सिटियाँ करा, करा रही हैं उनके बारे में। तो भाई पहला नोटिस था अपना डी क्रस्ट डी क्रस्ट मुरथल का। डी क्रस्ट मुरथल यूनिवर्सिटी ने जनवरी में ऑनलाइन एग्ज़ाम कराए हैं फर्स्ट और सेमेस्टर के। आइए दूसरा बात करते हैं वाई एम सी ए फरीदाबाद की। तो वाई एम सी ए फरीदाबाद ने नौ फरवरी को नोटिस जारी करा था, उनके भी ऑनलाइन एग्ज़ाम्स कराए जा रहे हैं, तो वो नोटिस भी लगाया गया था। तीसरा बात करते हैं कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटीज़ की, कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी की। तो कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी के भी ऑनलाइन एग्ज़ाम हुए हैं, दो दिन पहले उनका नोटिस आया था तो वो नोटिस अटैच किया गया था। चौथा बताता हूँ, गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ने ऑनलाइन एग्ज़ाम का ऑनलाइन एग्ज़ाम की मांग मान ली और अपने पेपर टाल दिए। तो इसकी न्यूज़ क्लिप लगाई थी जिसमें लिखा हुआ था न्यूज़ क्लिप में ही कि विश्वविद्यालय ने मान लिया है कि दोनों तरह से मोड विकल्प चुनने का ऑप्शन दिया जाएगा। ये सारी तो आ गई वो यूनिवर्सिटियाँ जिन्होंने ऑनलाइन एग्ज़ाम्स के लिए नोटिस निकाल दिए। आइए अब मैं बात करता हूँ एग्ज़ाम, दो और नोटिस लगाए थे जो मैंने, मैं उनकी बात करना चाहता हूँ। एक तो था वो आईजीयू का नोटिस जिसमें एग्ज़ाम पैटर्न था कि चार आउट ऑफ नाइन क्वेश्चन है, और दूसरा नोटिस था सीआरएसयू जींद का, और उसमें भी एग्ज़ाम पैटर्न से रिलेटेड रिलैक्सेशन थी। तो मैं आप लोगों को खुशी के साथ बताना चाहता हूँ कि सीआरएसयू यूनिवर्सिटी ने ऑनलाइन विकल्प का आज नोटिस डाल दिया है कि ऑनलाइन विकल्प भी दिया जाएगा एग्ज़ाम में। तो जैसे हमारी यूनिवर्सिटी हमारी ये जो हमारी मांग रखी है, जो हमने अपना दिए थे दस्तावेज अटैच करके जो सारी यूनिवर्सिटीज़ के, तो ये सीआरएसयू का एग्ज़ाम पैटर्न का खोलेगी यूनिवर्सिटी, तो उनको भी पता लगेगा कि आज इन्होंने भी ऑनलाइन एग्ज़ाम की घोषणा कर दी है। अब मैं बात करता हूँ आईजीयू की। तो आईजीयू ने पिछली बार ऑफलाइन एग्ज़ाम लिए थे और उन्होंने कहा था हमारी नई यूनिवर्सिटी और, और हमारे पास इतने साधन उपलब्ध नहीं है कि हम ऑनलाइन एग्ज़ाम लें, आगे हम इस पर विचार करेंगे। तो दोस्तों आईजीयू में भी कल प्रोटेस्ट हुए हैं, बड़ी मात्रा में प्रोटेस्ट हुए हैं एग्ज़ाम को ऑनलाइन कराने को लेकर। तो आईजीयू का इस बारे में अभी आधिकारिक कोई फैसला नहीं आया है, लेकिन आईजीयू प्रशासन में जो भड़क चल रही है, जो बातें आ रही हैं, वो MDU प्रशासन को भी पता होगी। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें अटैच करी है। अब जो जो मुझे लगता है यूनिवर्सिटी किस हिसाब से फैसला लेती है, जो लेती आई है, जो सिस्टम है, यूनिवर्सिटी की एक कमेटी होती है जीआरसी। जीआरसी मतलब जिसे बोलते हैं ग्रेवेंस रिड्रेसल कमेटी। इसमें लगभग आठ से आठ से दस लोग के करीब होते हैं जो फैसला लेते हैं, जिसे वीसी साहब पास कर देते हैं एक नोटिस निकाल के। वीसी की रिकमेंडे वीसी ने कमेटी की रिकमेंडेशन को मान लिया है तो वो नोटिस निकल कर वेबसाइट पर आ जाता है। पिछले जितने भी मुद्दे उठे हैं विश्वविद्यालय में, तो उसी कमेटी ने उन चीज़ों को, उन डिमांड को को एनालाइज करा है और उसके बाद फैसला लिया है, माना जाए या ना माना जाए। और अब बात आती है एप्लीकेशन में क्या लिखा है, वो मैं साफ बता दूं कि एप्लीकेशन जो लगाई गई है उसमें साफ तौर पर ऑनलाइन एग्ज़ाम की डिमांड लिखी गई है और कुछ लिखा नहीं गया है। बेसिक ही बताऊंगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम, ऑनलाइन स्टडी, इस पे फोकस है पूरी एप्लीकेशन का। मैंने आपको यूनिवर्सिटी खोलने के नोटिस उसमें अटैच करे हैं और साथ में यूनिवर्सिटी नहीं खोली गई वो बात आप सबको पता है। और दूसरी जो जो यूनिवर्सिटियाँ ऑनलाइन एग्ज़ाम करा रही हैं वो, और जहाँ जहाँ अभी ऑनलाइन एग्ज़ाम के नए नोटिस निकल के आए हैं वो, तो सारी चीज़ें कुल मिलाकर इन सब चीज़ों का अगर एनालिसिस हो, होता है, और जो मेरा अनुभव है पिछले दो तीन महीने से जीआरसी कमेटी जो है ये काम कर रही है और इनका काम वैलिड है। सही बताऊंगा, आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर नोटिस निकाल कर देखोगे तो जो भी स्टूडेंट्स की वैलिड रीजंस या वैलिड डिमांड आती है, किसी के एडमिशन को लेकर भी आई थी और कई बच्चों की इंटरमीडिएट सेमेस्टर के एडमिशन को लेकर आई थी, तो तब कट ऑफ डेट भी जा चुकी थी, तो यूनिवर्सिटी ने चार फरवरी तक टाइम दिया। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जो फीस सितंबर में भरी जा रही थी, सितंबर में, अक्टूबर में, अगस्त में, नवंबर तक, तो वो फीस का मौका चार फरवरी तक भी दिया गया। तो इतनी डिमांड सुनी है यूनिवर्सिटी ने और मुझे उम्मीद है कि यूनिवर्सिटी हमारी इस डिमांड पर अच्छे से फैसला लेगी। और उन्होंने टाइम यूनिवर्सिटी ने डीन एकेडमिक सर ने कहा था कि तीन दिन में, मैं उनकी बताता हूँ, उन्होंने कहा था कि हम आज ही आप लोगों की ये मांग, ये चीज़ लगा जो आपने भेजी है और लेटर भेजा है, ये हम आपकी डिमांड वीसी साहब की टेबल पर आज की आज रख देंगे। और तीन दिन का समय उन्होंने हमें कहा है कि तीन दिन में, और उन्होंने साथ ही कहा कि विद्यार्थी के हित में फैसला यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आ जाएगा, नहीं तो आप हमें, उन्होंने कहा है कि विद्यार्थी के हित में फैसला आ जाएगा और तीन दिन के बाद आप कोई चार पांच लोग आकर हमसे भी ये अपने डिमांड के बारे में कर सकते हो बात। तो ये सारी बात निकल कर आई है जो मैं समराइज़ करने की कोशिश करी है। तो मैं मैं ना किसी का क्रेडिट छीनना चाहूँगा, ना किसी को सूखा क्रेडिट देना चाहूँगा, और जो ऐसे कर रहे हैं उनको मेरी तरफ से सल्यूट है भाई, कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, कोई नहीं, आप कर सकते हो। जो जो छात्र संगठन अब भी आगे आते हैं उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद, जो पहले से आगे आ रहे हैं उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो असल में क्रेडिट मैं देना चाहूँगा कि ये एग्ज़ाम ऑनलाइन होते हैं तो इसमें मेन क्रेडिट UIET MDU के डिपार्टमेंट का जाएगा। इस ये मैं आज बताता हूँ और मैं क्रेडिट उन्हीं को देना चाहूँगा जो असली हकदार हैं, अगर ये एग्ज़ाम ऑनलाइन का नोटिस निकलता है तो। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जो चैनल पर पहली बार आया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और नोटिफिकेशन आइकन प्रेस कर दे। एक हल्की सी बात बताता हूँ वीडियो अंत होने से पहले, तो मुझे पर्सनली मैं बताऊँगा, जीआरसी कमेटी बैठती है तो वो अच्छे से एनालिसिस करती है और हम आपको पता है कि मेरे पास देश जहान के जो भी नोटिस जो भी खबर होती है सारी होती है, और वो मैंने विद एक प्रूफ के साथ फाइल के साथ मनीष भाई को दी थी, जो छात्र संघ के पूर्व सचिव रह चुके हैं और वो यूआईटी डिपार्टमेंट से ही हैं और यूआईटी डिपार्टमेंट के अधिकतर बच्चे थे। तो जीआरसी कमेटी उनको अच्छे से पढ़ेगी और उनका अच्छे से एनालिसिस होगा और उम्मीद करते हैं कि छात्र हित में फैसला आएगा। ये मेरी पर्सनली मेरे को लग रहा है कि छात्र हित में फैसला आएगा। तीन दिन का वक्त है, तीन दिन में आप लोगों के लिए आ जाएगा मुझे। और मैं बता दूं कि वीडियो थोड़ी ज़्यादा बेशक लंबी हो गई हो, कोई बात नहीं है। कल 10 बजे तक यूनिवर्सिटी में 10 पीएम तक, रात के 10 बजे तक लाइट का फेलियर था, ठीक है। यूनिवर्सिटी के काम धंधे, जबकि क्लास भी ऑनलाइन क्लास वगैरह सब बंद था, यूनिवर्सिटी कैंपस की बात कर रहा हूँ। तो आज की छुट्टी है, आज आपको पता है सोलह फरवरी, सोलह फरवरी है आज, सोलह फरवरी की आज की छुट्टी है भाई, आप सभी को पता है। और अब अब बात आती है ग्रीवेंसेस रिड्रेसल कमेटी की बात करता हूँ तो भाई कमेटी में मेरे को लगता है कि सतारह फरवरी को कमेटी की बैठक होएगी और उसमें इस बारे में निर्णय लेने की संभावना है। अगर ये कमेटी की बैठक सतारह को नहीं होती है तो ये अठारह को हो जाएगी, इससे लेट नहीं होगी, क्योंकि यूनिवर्सिटी प्रशासन ने भी तीन दिन का समय मांगा है इन मांगों के ऊपर एक्शन लेने के लिए। तो दोस्तों अठारह फरवरी के रात तक मुझे उम्मीद है कि स्टूडेंट के फेवर में एक डिसीज़न आ जाएगा। वो डिसीज़न क्या होगा ये आप उसमें देख सकते हो। तब तक के लिए आप दो दिन इंतज़ार कीजिए, आज की छुट्टी है। और इस वीडियो को शेयर कर देना गाइस अपने ग्रुप्स में। एक कोशिश करी कि पूरे अच्छे से बता पाऊँ। ये वीडियो बेशक लंबी हो, कितनी लंबी हो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो स्टूडेंट जानना चाहते थे उनके लिए ये वीडियो बनाई है।